हाई गाईज वेलकाम है आप सभी को हमारे अनाधर वीडियो में जैसे कि मैंने आपको डियेस के सिख्जी टेस्ट मारने के लिए राइट से बटम से लेकर बाटकल तक और बाटकल से लेकर टॉप तक आपको दो वीडियो अपलोड किया तो गाइस इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि लेफ साइट में किस तरह अपना सिख्जी पोजिशन में टेस्ट मारा जाता है कैसे रूट निकाला जाता है कैसे आपका पेंटिनेशन आएगा तो सारी इस वीडियो में जनकारी आपको मिलेगी कि एगाइस चलिए आपको दिखाते हैं सिख्जी का पोजिशन डियासस में किस तरह मारा जाता है और यह हमारा सिख्जी पोजिशन में पीस रखा गया है यह टेप इसलिए मारते हैं ताकि पर्चिंग अमरा बरबर आये पर्चिंग के लिए आप अगारा है और यह अर्गन टर्ज को सही कर रहा है अंदर में और टेश्पीस इस तरह जाता है उपर में और पूजिशन बना रहे हमना टार्ज का बैक अप और क्वाइलेट और टेंडिशन को चीज़रा टाइट कर लेंगे तक ही हम जब भी अपना रूट मारना है श्टार्ट करें तक ही गैस रिकेश के कारण से परसुटी आ सकता है और अक्सीजन हमारा अपना बरबर चेक करेंगे कहीं है तो नहीं क्योंकि इसकी लिए मानीटर उपर में देख सकते है काला रंग का जो पाइप है वो मानीटर ल सब्सक्राइब करेंगे तो जिरुँँदि आपको आएगा तो अभी हम पूरा रेडियो हो चुके हैं अब करेंगे अपना रूट इस्टार्ट अभी हम पावर में लेंगे एट्टी या एट्टी फाइब या 75 ले सकते हैं लेकिन आप एट्टी पे लेंगे तो अच्छी तरह से हो जाएगा जैसे हमने एकमम पीछे से उठाकर गरम करते हुए लाएंगे और अपना इस्टाइटिंग पॉइंट बना कर रखेंगे वहां पर हाथ रोक कर दूनों साइड में फिलर दे कर फिर उपर वाले पाइप पे अपना फिलर रखेंगे और राम से काट कट के द फेश रखें और भेबल के अंदर ही दोनों अपने फोक्स यानि टार्च को चलाएं क्यूंकि आप दूनों भेबल के अंदर में चलाएंगे तो अच्छी तरह से आपका दूनों एक एकमम दूनों साइड में आपका एच मेल्ट होते जाएगा और अपना फिलर टॉप पले पाइप में रखके मारेंगे तो तक्रिवम तीन से चार एमन चावड़ा आएगा पेंटेनेशन दूनों साइड को मेल्ट करते हुए और हाइट होगा पेंटेनेशन का वह नेमम ओके गाईस तो आपका भी भी मारें तो दूनों पाइप के भेबल के अंदर ही अपना टार् ओके गाईस विज्वल उसे कहते हैं जो देखने में अच्छा लगता है तो कभी भी आप टेस्ट मारेंगे तो सबसे पहले आपका पीस विज्वल यानी देखकर ही क्यूसी यह क्लाइंट जो भी रहेगा आपको पास करेगा तब आपको आटी और एक्सरे में जॉइंट र जैसे मैंने आपको बताया कि दूनों भेबल के अंदर आप अपना टॉर्ष को रखेंगे और फोक्स जो अधा है न आया आपका टॉर्ष का वो परोबर दूनो एस पे आपको ब्लों होना चाहिए जैसे कि guys मैं आपको outside से आपको दिखा रहा हूँ यानि बाहर से कि किस तरह में मार रहा हूँ अपना torch किस तरह में चला रहा हूँ और fox किस तरह में अपना moving कर रहा हूँ एक age पर फिलर रखेंगे और दूसरे age को आप melt करेंगे मुविंग इस तरह हलका हलका हाथ लेकर चलाएंगे तो अपका अच्छी तरह मेल्टिंग होगा है अभी हम आ चुके हैं टॉप के पोजिशन में बाटिकल से उपर आ चुके हैं यह हमारा सिख जी में पीछ लगता है 90 डिग्री 45 डिग्री में लगता है टेस्ट मारा जाता है से सीग पोजिशन मोग जाता है अभी अपनाय कंटेंगे बिर इसके वास से अपनारा पॉइंट करके के सब्सक्राइब यह दूनों को इसके बंगेंगे फिर अच्छे अपना पॉइंट बनाकर देख सकते अग marginazioni के भीच में हुपर में हम इल्टिंग करेंगे तो मरेंगU और हलका सा एच पतला कर देंगे ताकि आप जब इस टार्टिंग पॉइंट पर इस तरह ग्राइंड करके उठाएंगे तो आप लाकर के मेल्टिंग पॉइंट पर मिलाएंगे तो बहुत एच्छी तरह से मिल जाएगा तो यह इस तरह आप रेडिक किजेगा जब आप मारे टेस्ट तो स्टार्टिंग पॉइंट को अप ग्राइंड और उसके वाद से अभी हम लगाएंगे मास्किन टेप मास्किन टेप अपना पर्चिंग के लिए वेट करेंगे जब हमारा मानीटर में अक्सीजन बताएगा पर्चिंग जिरू-जिरू हो गया जिरू- जबाएगा अक्सीजन बता हैमानीटर का हौस्पाइप निकल गया मानीटर में यह जहां कितना बता है llevह इसे अंदर और में चीळू-बता वहता है अकास्टीट का पातला सा पाइप रह तो घरम से जलता नहीं है अभी हम मानिटर में देखेंगे कितना हमारा पर्चिंग आ गया है अभी यह टी है यह डाउन हो रहा है यह आएगा 0.0 तक यह 0.1 तक आएगा अभी देख सकता है 0.7 हुआ ऐसा एक्टमेटिक बढ़ जाता है पिर एक्टमेटिक कम भी होता है तो जब तक 0.10 एमम से नीचे पर रहेगा तभी आप मारना स्टार्ट करेंगे को घास तो हमारा आगया पर्चिंग अभी बरबर आपना बार्टिकल पर में करेंके करीब हम घर करें गासे स्टार्टिक से ही अपना तॉर्श को बभर गर्म लगते हुए जाएंगे और स्टाटिंग पॉइंट पे आएंगे तो दोनों भेवल के साइड में गरम करके और अपना उपर वाले पाइप पे एक एच पे रखेंगे और बहुत ही अराम अराम से उसे उपर से काटेंगे और दूसरे वाले भेवल पे लाकर अपना इसको मिल् जैसे की आप देख सकते हैं कि हमारा अंदर में फोक्स कैसे राउंड कर रहा है गाइस यू और जे यह दो तरीके कि अच्छर की हिसाब से अपना टॉर्च यहनी टेंडिशन को घुमाएंगे तो बहुत अच्छा डियसे सोल शूपर डिप्लेक्स यहसस में अच्छी तरह पी नेशन आएगा गाइस हम मेल्टिंग पॉइंट पर आ चुके हैं अगर गयप आप वह ज्यादे कम लगता है त युसे बंद करके अपना गयस को चेक करेंगे कि हमारा गयस अब देख सकते हैं अब यहां से में दानना चालू करेंगे गाईस आपका भी भी मारेंगे तो एक केमम से पीछे गरम करते वाइंगे और जहाँ पर आप च जो हमारा अंदर से फीन एक आजाता है या रूट सोटेज हो जाता है वो नहीं आएगा वो बरबर हमारा अच्छी तरह से मेल्ट हो जाएगा तो इस चीज को आप सारे चीजों को ध्यान रखे रहे हैं जैसे कि मैं आपको दिखा रहा हूं कि मेल्टिंग कर लिया हूं और उसके बाद भी हम गरम करते हुए मारते तो हमारा रूट सोटेज नहीं होगा तो चलिए को अंदर में देखते एक हमारा रूट कैसा आया है ईडेकर आप कर दिया आँए और कि रूट किसा आया है तो आइस चलिए अंदर हम स्चेक करते हैं कि हमारा पांटे नेशन और रूट का कैसा है तो आप देख सकते हैं कि हमारा रूट बिल्कुल सेहर करड़ है जो कि आना चीए स्वील कर रहाईगा तो वह रूट इसको विज्वल और आटी एक्सरे में 100% पास होगा और जाइस जितना भी स्टार्टिंग पॉइंट उठाया गया है बिल्कुल अच्छी तरह मेल्ट हुआ है और बहुती सौप्ट की तरह मेल्ट हुआ है पता भी नहीं चल ला कि हम स्टार्टिंग पॉइंट कहां से उठाय हैं और कहां से नहीं उठाय है तो यह सब सारे चीज़ों को आप ध्यान रखते रहे हैं क्योंकि आप DSS हाइबी वाल्प में मारते हैं तो इस तरह रूट आयाना चाहिए तभी आपका रेडियो ग्राफिक 100% आर्टी और एक्सरे पास होगा तो यह सीजी पोजीशन में इस सब चीज़ों का फोलो करते रहें तो आपका रूट बहुत ब्रहबर 100% आएगा गाइस आप यह सकते हैं कि एक नमर का मेल्टिंग और रूट दूनों ब्रहबर आया है पेंटनेशन भी तो सीख जी में इस तरह आपको टेस्ट मारना पड़ेगा और इसे अंदर जो बोलते है वो पर्चिंग का फाइफ है तो मिल्टिंग भी हमारा सही है और इंडिंग पॉइंट दूनों पूरा बरबर सही है सिख जी में इस तरह पो टेस्ट मारना पड़ता है डियसस का तो गाइस यह डियसस मेटल का छोटी सी जनकारी थी अच्छा लगे तर लाइक से कोमेंट जरू करें मिलते हैं नेस्ट वीडियो में जय हिंद्र